नमस्कार दोस्तों, astrobelief astrology में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक दुबे। दोस्तों आज बात करूंगा शनि देवता मेष लग्न की कुंडली में अगर 11वें भाव में बैठे हों तो इसका क्या फल होगा, इन डिटेल बात करेंगे दोस्तों। तो जो भी चीज़ मैं इसमें बताऊंगा उसको मिस मत करिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। और सबसे पहले दोस्तों, शनि देवता 11वें भाव में स्थित है। इसके पहले मैं कुछ चीज़ें समझ लेनी चाहिए कि आपका अगर यहाँ पे एक लगन लिखा हुआ है, एक नंबर लिखा हुआ है फर्स्ट हाउस में, तो ये आपका मेष लगन हुआ। और शनि देवता अगर आपके यहाँ बैठे हुए हैं तो ये आपका 11वां भाव है और 11वें भाव के वो मालिक भी है। इस कुंडली में शनि देवता दशम भाव एवं 11वां भाव, दसवां और 11वां दोनों ही उनके लॉर्डशिप के अंतर्गत आता है। ठीक है। अब दोस्तों कुछ चीज़ें होती हैं जो शनि हमारे जीवन में रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमें बहुत बारीकी से पता होना चाहिए अगर हमें शनि के बारे में कोई भी चीज़ समझनी है। लाइक अगर आज मैं आपको ये बता रहा हूँ तो आगे जाके आप ट्रांजिट में या महादशा में भी इसको लगा सकते हैं। ठीक है। शनि किन चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं? स्लो, धीमी गति, डिले होना किसी चीज़ का, कंसिस्टेंसी, कंटिन्यूटी, रिपीटेटिव काम, कोई भी काम जो बहुत रिपीटेटिव तरीके से किया जाता है, बार बार सेम चीज़ की जाती है, वो भी शनि देवता उसके लिए कंसिस्टेंसी जो है कहीं ना कहीं उसके लिए इम्पॉर्टेंट है। आपके कर्मों से जो आप एक्सपीरियंस गैदर करते हो उसके लिए भी शनि देवता इम्पॉर्टेंट है। ओल्ड, बूढ़ा व्यक्ति या पुराना चीज़, पुरानी चीज़ें, पुरातन चीज़ें, इन सब के मालिक भी शनि देवता होते हैं। आयरन यानी लोहे के मालिक, ज़िद्दी स्वभाव, उसके मालिक भी शनि देवता। सर्वेंट, जो भी इंसान, चाहे वो हॉस्पिटल हो, चाहे होटल हो, चाहे आपका घर हो या आपकी ऑफिस हो, जो भी आपको सर्व करता है वो सर्वेंट, उसके कारक भी शनि देवता होते हैं। कंस्ट्रक्शन, किसी भी तरह की कंस्ट्रक्शन हो रही हो, कोई भी घर बन रहा हो, कोई अपार्टमेंट बन रहा हो, तो उसके मा-, उसके कारक शनि देवता है। कर्म प्रोफेशन, ऑब्वियसली कर्म के मालिक है शनि देवता। लेबर क्लास, वो काम जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा क्रेडिट तो नहीं दी जाएगी, लेकिन हाँ उसके बिना काम भी नहीं चलता। तो जो भी ब्लू कॉलर जॉब हैं, यानी कि लेबर जॉब कहा जा सकता है, तो वो सारे काम कहीं ना कहीं शनि से जुड़े हुए हैं। डाउन टू अर्थ मेंटेलिटी, यानी कि आपके पास बहुत कुछ होते हुए भी आप अपने आप को साधारण और सरल दिखाएं लोगों में, या फिर अपने अंदर से ही आप सरल रहें, इसको डाउन टू अर्थ मेंटेलिटी बोलते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी क्वालिटी है, शनि देवता उसको रिप्रेजेंट करते हैं। पेशेंस जो एक बहुत अच्छी क्वालिटी है, शनि देवता उसको रिप्रेजेंट करते हैं। ड्राइनेस, जीवन की ड्राइनेस हो, रूखापन, सूखापन, शारीरिक रूखापन, इमोशनल ड्राइनेस, कोई भी, इन सब के कारक शनि देवता होते हैं। एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन, बहुत ठंडी जगह, वात, वात रोग, इन सब के कारक भी शनि देवता होते हैं। डिटैच्ड, अपने आप को अलग पाना, कहीं ना कहीं अलग थलग रहना, एक अकेलापन जिसे कह सकते हैं, वो भी डिटैच्ड कंडीशन जिसे हम कह सकते हैं। जुड़ने में तकलीफ, किसी के साथ कनेक्ट होने में तकलीफ होना, यानी कि आसानी से आप किसी से जुड़ नहीं पाते, ये भी एक शनि देवता ही इसे रिप्रेजेंट करते। इमोशनल पेन, वो इमोशन जिसमें सच्चाई नहीं है, जो कि कहीं ना कहीं किसी सेल्फिशनेस या किसी स्वार्थवश है, उस इमोशन के लिए भी शनि देवता वो वहाँ पे तकलीफ देते हैं, इमोशनल पेन देते हैं। कड़वा सच, bitter truth, hard work, long term disease, जो वो डिजीज़ जो लंबे समय तक चलते हैं, खास करके जो डिजीज़ में आपकी मूवमेंट स्लो हो जाए, आपकी मूवमेंट्स आप सही से ना, आपके हाथ पे जैसे कि मूवमेंट आपकी रुक जाए, हड्डियों का टूटना, नी, हेयर्स, डेथ, इन सब चीज़ों के लिए शनि देवता जिम्मेदार होते हैं। और शरीर में डिजीज़ के नाम पे अगर कोई ब्लॉकेज होती है उसके लिए भी शनि देवता जिम्मेदार होते हैं। तो ये था दोस्तों शनि किन किन चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। अब बात करते हैं कि मेष लग्न की कुंडली में अगर शनि देवता 11वें भाव में बैठते हैं तो इसका क्या फल होगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों छोटी सी इन्फॉर्मेशन, अगर आप एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं, एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप पे, मेरे वेबसाइट के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी या फिर कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी के कंटेंट में इंटरेस्टेड हैं तो काफ़ी अच्छे और इंटरेस्टिंग कंटेंट मेरे Instagram, मेरे Facebook पे आपको मिल जाएंगे। बहुत अच्छे रील्स और पोस्ट मैं वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो दोस्तों, शनि देवता अगर 11वें भाव में यहाँ पे विराजमान है, याद रखिए वो अपने ही राशि और ग्यारहवां भाव, ग्यारहवां भाव दोस्तों हर तरह के लाभ का होता है, आपके मित्रों का होता है, आपके जो भी लोग आपके सहायक हैं जो आपको लाभ दे सकते हैं, किसी भी तरह का बेनिफिट, आपकी रोलिंग मनी, आपका इनकम, आपकी इंक्रीमेंट, इन सब चीज़ों के लिए ग्यारहवां भाव जिम्मेदार होता है। शनि देवता यहाँ पे बैठे हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं, शनि देवता का यहाँ बैठना एक बहुत ही बेहतरीन अवस्था मानी जाती है। शनि का ग्यारहवें में होना ये बहुत ही अपने आप में अच्छा माना जाता है। शनि जहाँ पे भी होंगे दोस्तों वहाँ पे डीले ज़रूर हो सकता है, लेकिन चीज़ें कंसिस्टेंट लगातार धीमी गति से ही आपको मिलते रहे, लेकिन लगातार मिलते रहे, इनकम सोर्स लगातार अच्छा बना रहेगा, कोई ख़ास उसमें ब्रेकेज नहीं आएगी, कोई बहुत ज़्यादा ब्रेक नहीं मिलेगा आपको। तो उन सारी इनकम ठीक ठाक रहेगी, इनकम अच्छी खासी चलेगी, रोलिंग रोलिंग इनकम इसका इस इंसान का अच्छा रहेगा। इन सब चीज़ों को शनि देवता यहाँ पे दिखाते हैं। ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो मेष लग्न की कुंडली में शनि देवता अगर 11वें भाव में बैठते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छी और बहुत ही स्ट्रांग पोजीशन होती है। जैसे कि पिछली मैंने बताई थी कि अगर वो यहाँ पे बैठते हैं वो भी अच्छी कंडीशन, और ये भी बहुत बेहतरीन कंडीशन है।
अब दोस्तों शनि देवता यहाँ पे बैठेंगे तो उनकी दृष्टियों की मैं पहले बात कर लेता हूँ। शनि की दृष्टियाँ जो होती हैं तीसरी, सातवीं और दसवीं, तो तीसरी दृष्टि दोस्तों जो होती है वो पड़ेगी आपके लगन पर। लगन पर दोस्तों जहाँ पे भी शनि देवता की तीसरी दृष्टि पड़ती है वहाँ से बेनिफिट उठाना आपके लिए वहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा आपको एफर्ट लेना पड़ता है, तभी आप वहाँ से जुड़े हैप्पीनेस या बेनिफिट ले पाते हैं। यानी कि लगन पे पड़ रही है तो आपको अपने स्वास्थ्य और अपनी पर्सनैलिटी पे अगर उससे कुछ बेनिफिट निकालना है, उसको अच्छा करना है, तो आपको अपनी पर्सनैलिटी पे, अपने लुक को और ओवरऑल जो आपके बॉडी मतलब फिजिकली इवन मेंटली पर्सनैलिटी को आपको अच्छा करना पड़ेगा, तो ही आप अपनी पर्सनैलिटी से किसी को इम्प्रेस कर सकते हो या कि कोई बेनिफिट उठा सकते हो जीवन में। शनि देवता की सातवीं एस्पेक्ट पड़ती है पंचम भाव पे। पंचम भाव दोस्तों होता है संतान का, एजुकेशन का और और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, फन, इंटरटेनमेंट, काफ़ी चीज़ें हैं। लेकिन जो मोटा मोटा अगर मैं कहूँ तो संतान का, एजुकेशन का ये एक विशेष भाव होता है और इसे त्रिकोण एक बहुत ही शुभ भाव माना जाता है पंचम भाव को। तो शनि देवता की एस्पेक्ट जो पड़ती है तो संतान में कुछ डिले देखने मिल सकता है और लव अफेयर्स का भी यही भाव है पंचम भाव। तो लव अफेयर्स में बहुत बार अगर एक और यानी मान लीजिए आपके मंगल देवता यहाँ पे बैठे हैं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा फिर कि आपको प्रेम संबंधों में लाभ मिले या प्रेम संबंधों का लाभ मिले। तो कहीं ना कहीं क्योंकि शनि की दृष्टियों को दोस्तों याद रखिए, पौराणिक कथाओं से लेके एस्ट्रोलॉजी में भी शनि की दृष्टियों को ज़्यादा बुरा कहा गया है, ना कि शनि की प्लेसमेंट को इतना बुरा कहा गया है। शनि की जो टेंथ एस्पेक्ट है वो पड़ती है आपके अष्टम भाव पे, जो कि दोस्तों अष्टम भाव होता है मृत्यु का। अष्टम भाव होता है अचानक हुई घटनाएं, दुर्घटना, accident, surgeries, occult things, hidden things और ट्रांसफॉर्मेशन, जो मेजर ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं लाइफ में, उन सब का जिम्मेदार एट्थ हाउस होता है। तो शनि जब यहाँ पे देखते हैं तो आपके जीवन में जो ट्रांसफॉर्मेशन बहुत तेज़ी से होना चाहिए, आपको मतलब ऐसे बहुत अचानक झटके वाले ट्रांसफॉर्मेशन से बचाते हैं कहीं ना कहीं। और साथ ही साथ जहाँ पे भी शनि देवता की दसवीं दृष्टि पड़ती, वहाँ से लाभ लेने के लिए आपको अपने आप को सिद्ध करना पड़ता है, कर्म रूप से अपने आप को प्रूफ करना पड़ता है कि आप उसके लायक हो। तो याद रखिए, अगर अष्टम भाव दोस्तों आपके इन लॉज फैमिली का होता है, अष्टम भाव यानी कि इन लॉज से अच्छे बने या इन लॉज से बेनिफिट हो गया, या किसी भी तरह का हिडन बेनिफिट, यानी कि जो आ, कहते हैं ना कि अष्टम भाव से जो बेनिफिट मिलता है वो आ, किसी चीज़ को खोने के बाद मिलता है अक्सर, जैसे कि पेंशन है आ, आपको मिल रही जॉब चले जाने के बाद मिलता है, डाउरी हो गया तो आप जब कुंवारे, आपका जो एक बोलते हैं ना कि बैचलर लाइफ चला जाता है तब मिलता है। तो ऐसे ही जो भी चीज़ें यहाँ से मिलेंगी, कुछ गंवाने के बाद कुछ मिलता है। यहाँ पे सर्जरी की बात करें तो कुछ वहाँ पे आपके कुछ कुछ बॉडी पार्ट्स कट होते हैं तो आपकी बॉडी को रिलीफ। वो ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जब शनि देखते हैं तो उस ट्रांसफॉर्मेशन को थोड़ा सा आपको बोलते हैं ना कि थोड़ा डिले, बिकॉज शनि का एक काम है जहाँ पे देखो वहाँ पे डिले कर देना थोड़ा सा। लेकिन हाँ, एक चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखना होगा, आपके इन लॉज से भी रिलेशन को ख़राब कर सकते हैं, तो वहाँ पे अपने आप को, अपने कर्म को प्रूफ करना है, यानी कि ऐसे इंसान को, क्योंकि शनि देखिए यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे देख रहे हैं और ये सारे भाव स्वास्थ्य से जुड़े होते हैं। ऐसे इंसान को ओवरऑल अपने पर्सनैलिटी पे, अपने हेल्थ पे ध्यान रखना चाहिए और अपने आप को बेटर करना चाहिए विद द टाइम और अपने कर्मों को, क्योंकि पंचम भाव जो होता है दान, कहीं ना कहीं जो पिछले जन्म के जो बोलते हैं ना अच्छे पुण्य कर्म होते हैं उसका बेनिफिट आपको देता है। तो शनि की दृष्टि यहाँ पे पड़ रही है तो आपको अपने आप को बेहतर ह्यूमन बीइंग बनाने पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। ओवरऑल शनि के यहाँ पे बैठते हैं तो दोस्तों अब बात करूँगा शनि देवता यहाँ पे बैठे और कोई भी युति होती है तो दोस्तों आपको बता दूँ यहाँ पे कोई भी युति हो, लगभग सारी युतियाँ यहाँ पे लगभग अच्छा फल देती हैं। अगर मान लीजिए आपके मंगल देवता लग्नेश यहाँ पे बैठ गए शनि के साथ, तो ये भी कोई बुरा योग नहीं, बहुत अच्छा योग है। ओवरऑल ऐसे इंसान को बहुत सारा संपत्ति मिलने के चांसेस होंगे। हाँ, जीवन में संघर्ष ज़रूर रहेगा क्योंकि शनि मंगल संघर्ष योग है। ऐसे इंसान को बहुत कुछ अपने दम पे, अपने साहस पे, अपने कर्मों से बनाना पड़ता है। इसके अलावा अगर मान लीजिए चंद्र देवता यहाँ पे आपके साथ बैठे हुए हैं शनि के साथ, तो ऐसे इंसान को संपत्ति जो है, संपत्ति बनाने में डिले हो सकता है, लेकिन हाँ इसका लाभ, इसका सुख वो ज़रूर भोगेगा कहीं ना कहीं लाइफ में। हाँ, थोड़ा सा ये इंट्रोवर्ट बिहेवियर को बता देता है और इंसान थोड़ा सा ज़्यादा मेटेरियलिस्टिक और डिज़ायरेबल हो जाता है फॉर उसके डिज़ायर्स को लेके कहीं ना कहीं। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों, मान लीजिए शुक्र देवता यहाँ पे बैठते तो ये पैसे के लिए बहुत ही बेहतरीन योग बन जाएगा। अगर शुक्र देवता यहाँ पे बैठ जाते हैं पैसे के लिए, बिजनेस के लिए बहुत ही बेहतरीन योग ये बनेगा, मैं आपको बता दूं, बहुत अच्छा लाभ देगा। उसी प्रकार से अगर बुध देवता यहाँ पे बैठ जाते हैं, छठवें के स्वामी होके गया, ऐसा इंसान अपने दुश्मन से भी पैसा कमाने में, दुश्मन से भी लाभ लेने में अपनी बुद्धि से बहुत ही अच्छा कार्य करेगा और अपने ज़ुबान, अपने स्किल से लोगों को परास्त करके बहुत अच्छी बेनिफिट अपनी स्किल से, अपनी क्रिएटिविटी से लाभ उठा सकता है। अपनी ज़ुबान से मास स्पीकिंग करके भी बहुत अच्छा धन अर्जित कर सकता है। अगर यहाँ पे बृहस्पति देवता बैठ जाते हैं दोस्तों, बृहस्पति देवता इधर नाइन्थ लॉर्ड और बारहवीं के स्वामी हैं, तो नेशनल, मल्टीनेशनल, विदेश और कहते हैं ना कि बहुत लोग आज की डेट में व्लॉगिंग की बात चलती है, व्लॉगिंग करके ऐसे जगहों से घूम कर टूरिस्ट गाइड गाइडर बन के बहुत सारी चीज़ों में, मतलब बहुत ऐसी चीज़ें जहाँ पे विदेश से धन प्राप्त कम किया जा सकता है या विदेशी लोगों से अच्छा पैसा बनाया जा सकता है। ओवरऑल पैसे के लिए मैं कहना चाहूँगा ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छी रहेगी।
और इसके अलावा दोस्तों मान लीजिए सपोज़ मैंने ओवरऑल मोस्टली सारे प्लैनेट्स ले लिए हैं। सपोज़ यहाँ पे सन की बात करूँ मैं, सूर्य देवता भी यहाँ पे आ जाते हैं, क्योंकि दोस्तों ग्यारहवां भाव ऐसा भाव है जहाँ पे जितने ज़्यादा मैलेफिक हों या जितने पाप योग बन जाएं तो भी कोई ख़ास ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होता है। लाभ भाव है, मतलब इंसान वहाँ पे कहीं ना कहीं अपना लाभ अर्जित कर लेता है। तो यानी यहाँ पे सूर्य देवता बैठ गए तो ऐसे इंसान को संतान से दिक्कत हो सकती है, संतान से जुड़ी कोई प्रॉब्लम हो सकती है लाइफ में, एजुकेशन से जुड़ी कुछ दिक्कत परेशानी हो सकती है, या बहुत अच्छा भी कर सकता है। बिकॉज सन Saturn याद रखिए आदमी को मीडियोकर नहीं बनाते। सन Saturn कंजक्शन अगर होगा तो इंसान या तो कहते हैं कि बहुत फेलियर में होता है या तो बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलती है उसको। तो डिपेंड्स, Saturn और सन जो हो ये कंजंक्शन अगर आपके 11th house में ओवरऑल में से बहुत पॉजिटिव समझता हूँ आपके लिए। तो दोस्तों ये कुछ इस तरह का ओवरऑल कॉम्बिनेशन और शनि का 11वें भाव में होने से ये फल मिलता है मेष लगन की कुंडली में। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं और आगे के लग्नों के लिए भी वीडियो बनाऊं। आपके लाइक और सब्सक्राइब से ही एक कहीं ना कहीं एक सपोर्ट मिलता है कि जो मैं कार्य कर रहा हूँ वो शायद सही है, लोगों को अच्छा लग रहा है और उस बेसिस पे हम इसको कंटिन्यू करते हैं। धन्यवाद।